हेलो फ्रेंड्स वेलकाम टू आवर यूट्यूब चैनल सक्सेस विद सिदक दोस्तों साड़ा अजदा टोपिक है जर्नल स्टडी प्रैक्टी सेट नमबर 10 और दोस्तों इस प्रैक्टी सेट दे अंदर टोटल वी कोश्चन हन सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं साड़ा अजद वाले सारे वीडियो दा नोटिफकेशन टाइम नाल मिल दा रहे और दोस्तों जे कर तुसी इस वीडियो दा पीडियाफ चांदे हो ता तुसी साड़े टेली ग्राम चैनल ते जाके भी इस वीडियो दा पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों कल ही पंजाब सरकार ने एक्साइज एंड टेक्सेशन डिपार्टमेंट दे विच एक्साइज एंड टेक्सेशन इंस्पेक्टर दी वकैंसी नोटिफाइग किती है दोस्तों बहुत ही अच्छी वकैंसी है और दोस्तों आज ओ प्रेक्टिस सेट हन अथवानू उस एक्जाम दे लेवी equally ही important हन so दोस्तों जुड़े रहो नाल चल दे हैं सड़े अज़ी वीडियो ते जिदे भी सड़ा पहला question है question number one the earliest settlement of आर्यन tribes were question दे विच पुछिया गया है कि जो आर्यन tribes हन आर्यन जन जातिया हन उना दी सब तो पुराणी बस्तिया कि थे सन अ उत्तरप्रदेश B. बंगाल C. सब्त सिंधू and D. डेली दोस्तों थे question दा right answer है C. सब्त सिंधू सब्त सिंधू दा मतलब होंदा है seven rivers so question दा right answer है C. the earliest settlement of आर्यन tribes were सब्त सिंधू और दोस्तों ऐ 1520 दे राउंड इत्या के बसे सन और इसनु ब्रह्मा वरत्वी केहा जानदा है और उस्तों बाद दोस्तों लेटर वैदिक पिरियेट दे विच एंडो गैंक्टिक प्लेन दे विच जाके वसे सन जिनु दोस्तों आरे वरत्देनातों जाने जानदा है so इत्ते question दा right answer है question number two in which rogue addict Ashoka mentioned about the casualties of Kalinga war and declare the renunciation of war दोस्तों question विच पुच्छा गया है कि समराट अशोक दा ओकेडा शीला लेक सीगा जिदे विच उनना ने Kalinga war दे विच होई casualty दे बारे दस्या ते युद नु छड़न दिगल किती सीगी दोस्तों चार ओप्शन दितिया हन पहली ओप्शन है मास्की एडिक्ट second is rogue addict 13 third is rogue addict 11 and fourth is rogue addict 10 दोस्तों question दा right answer है B rogue addict 13 rogue addict 13 दे विच जो casualties होई है सन कलिंगा वार दे विच उदा mention किता गया है ते समराट अशोक दे जो युद्ध है गया उन्हों छड़न दिगल दा वर्णन भी किता गया है so question the right answer है B rogue addict 13 rogue addict 13 and minor rogue addict 1 state that human suffering and mass killing due to the कलिंगा वार promoted अशोका to take Buddhist religion and to adopt the path of dham so question the right answer है B rogue addict 13 question number 3 vermicomposting is done by दोस्तों question दे विच पुछया गया है vermicomposting कि में किती जन्दी है A fungus देनाल B bacteria C worms and D animals दोस्तों vermicompost जो हुन दे हन एक nutrient rich organic fertilizer हुन दे हन और दोस्तों vermicomposting करन दे लई sun earthworm दी requirement हुन दी है तुसी इमेज विच भी देख सकते हो so question दे थे right answer है C worms vermicomposting is the process of using worms and microorganism to turn kitchen waste into black earthy smelling nutrient rich humus so question दे right answer है C worms question number four who had proposed party less democracy in India दोस्तों question दे विच पुछिया गया है कि बिना party तों लोग तंतर दा सुजाव hate लिखें विच्चों किना ने दित्ता सी गा दोस्तों चार ओप्षिन दित्या हन चारा दे विच्चों right answer दी चोन करनी है साड़ी पहली option है जै प्रकाश नारायन second is महात्मा गांधी third is विनोबा भावे and fourth is S.A. डांगे दोस्तों party less democracy दा जज़सुजाव है वो दित्ता सीगा जै प्रकाश नारायन ने so question दा right answer है A. जै प्रकाश नारायन question number five who has won the formula one Spanish grand prix दोस्तों question दे विच्च पुछिया गया है कि formula one Spanish grand prix दे विजेता कौन हन दोस्तों formula one Spanish grand prix जो है Lewis Hamilton ने जित्ती है so question दे थे right answer है C. दोस्तों Lewis Hamilton दी फोटो तुई साइड़ीच भी देख सकते हो so question दा right answer है C. formula one Spanish grand prix दे विनर हन Lewis Hamilton question number six which state has recently launched मुख्या मंत्री COVID उप्चार योजना दोस्तों question दे विच्च पुछिया गया है ओ केड़ी स्टेट है जिसने हुने ही मुख्या मंत्री COVID उप्चार योजना नू launch किता है दोस्तों चार ओप्शन दिती है हन पहली है कि A. बिहार second is उत्तर परदेश third is महारास्टरा and fourth is मध्या परदेश दोस्तों मुख्या मंत्री COVID उप्चार योजना जो launch किती है वो किती है मध्या परदेश ने so question दे थे right answer है D मध्या परदेश दे जो CM हन वो है कि शिवराज सिंग चोहार और दोस्तों मध्या परदेश दे जो गवर्णर हन वो है कि अनंदी बेन पटेल so question दे थे right answer है D मध्या परदेश दोस्तों अनंदी बेन पटेल तो एक question बनदा है कि अनंदी बेन पटेल को और केड़ी स्टेट दे गवर्णर दाचार्ज वी है जे कर दोस्तों थो हनु पता है ते अपना जवाब comment section वी जरूर दसना Question number 7 At which place in Bengal was the East India Company given permission to trade and built a factory by the Mughal in 1651 Question दे वीच पुछिया गया है कि Bengal दे वीच ओग केड़ी जगा है जित्थे East India Company नू trade करन दी ते फैक्टरी बनान दी permission मुगल्स द्वारा सोना सो इकवंजा वीच दित्ती गई सीगी दोस्तों चार ओप्शन दितिया हन पहली है कि A कलकत्ता सेकंड इस कासीम बजार थर्ड इस सिंगूर और फूर्थ इस बर्दवान दोस्तों question दे थे right answer है B कासीम बजार Question नूम्बर एट Darwin Finches refer to A group of दोस्तों question वीच पुछिया गया है कि Darwin Finches हेट लिख्या विच्चों किस ग्रूप दे विच ओंदी है चार ओप्शन दितिया हन पहली है कि फिशीज सेकंड इस लिजर्ड्स थर्ड इस बर्ड्स एंड फोर्थ इस अम्फिबियन्स दोस्तों जो Darwin Finches हन और अंदे हन बर्ड्स दे विच so question दे राइट अंसर है C Darwin Finches नू तुसी इमेज दे विच भी देख सकते हो question number 9 which city is the Manchester of the Punjab Punjab दा Manchester हेट लिख्या विच्चों किस शेहर नू केहा जान्दा है A. जलंदर B. लुधियाना C. चंडिगाड and D. अम्रिसर Manchester of Punjab केहा जान्दा है लुधियाना नू so question the right answer है B. लुधियाना is the Manchester of Punjab question number 10 who discovered South Pole South Pole दिखोज हेट लिख्या विच्चों किसने कीती सी की A. रोबर्ट पैरी B. अमंटसन C. जोहन कैबट and D. तसमान दोस्तों South Pole दिखोज कीती सी की अमंटसन अमंटसन डिस्कावर्ड South Pole so question the right answer है B. question number 11 supersonic jet causes pollution by thinning of दोस्तों question दिख पुछिया गया है supersonic jet जो pollution करदे हन उदे कारण केड़ी layer पतली हो जान्दी है A. O3 layer B. O2 layer C. SO2 layer and D. CO2 layer दोस्तों question दे थे right answer A. O3 layer supersonic jet दे pollution दे नाल ozone layer दे उते बहुत फरक पेंदा है और ozone layer दा depletion होंदा है so question दे थे right answer A. O3 layer ङस सबॉस्तों बहुत्ट पंडर खेंगưởng पजस्तों देंदा क कतो अध्चिया खल्षान दे पाईडर दुछिया कोश्चन नमबर थर्टीन वुड इसे कोमन नेम ओफ दोस्तों कोश्चन दे विच पुछिया गया है वुड यानि की लकडी किस दा कोमन नाम है दोस्तों वुड जो है जो कोमन नेम है वुड जो कोश्चन दे राइट अंसर है कोश्चन नमबर फोर्टीन दोस्तों कोश्चन दे विच पुछिया गया है कि सब तो वड़ा सिंगल सेल ओर्गें यह जो केड़ा है दोस्तों कोश्चन दे राइट अंसर है D. Amoeba Question number 15 The World Health Organization Has Recently Approved The Emergency Used Of Which Country Sinopharm Vaccine Question दे विछ पुछिया गया है WHO ने हुनी recently किस country The Sinopharm Vaccine नू अप्रूवल दे दिती है A. China B. Japan C. Germany D. USA दोस्तों WHO ने China दी Sinopharm Vaccine नू एमर्जेंसी अप्रूवल दे दिती है So question दे दे राइट अंसरे A. China Question number 16 Kelp is Kelp की हुन्दा है A. Sulfide Minerals Of Iron B. Partially Decomposed Vegetation C. Seaweed Rich In Iodine Content D. An Aluminum Silicate Mineral दोस्तों केल्प जो है एक अल्गी दी ही परकार है और दोस्तों ही दे विच High Concentration Of Iodine हुन्दा है That's why दोस्तों इसनू गाइटर दी treatment दे विच यूज किता जान्दा है So question दे राइट अंसर है C. Seaweed Rich In Iodine Contents Question No. 17 Who is the first Punjabi Novelist to get Janpath Award? ओह पहले Punjabi Novelist कोंड सन? जिनानू Janpath Award मिल्या सिगा A. Shrinanak Singh B. Shri Gurdjyal Singh C. Shri Gurdjyal Duggal D. Shrinanak Duggal दोस्तों पंजाबी Novelist पहले Punjabi Novelist जिनानू Janpath Award मिल्या सिगा ओह सिगे Shri Gurdjyal Singh So question दे राइट अंसर है B. Shri Gurdjyal Singh was the first Punjabi Novelist to get Janpath Award Question No. 18 Who has won the prestigious Sheikh Jayad book award for her book Arabic, Oration, Art and Function दोस्तों question दे पुच्छया गया है कि शेक जायेद book award hate लिखें विच्चो किनू मिलिया है चार ओप्शन दितिहान A. Heather Qasim B. Tahira Qutbudin C. Salma Khadra and D. Hussain Mutawa दोस्तों question दे राइट अंसर है B. Tahira Qutbudin Tahira Qutbudin won the prestigious Sheikh Jayad book award Question number 19 Which of the following bacteria is responsible for the formation of curd? Question विच्चया गया है कि hate लिखें विच्चो केड़ा bacteria है जो curd दे formation दे लाई responsible होंदा है दोस्तों चार ओप्शन दितिहान पहली है कि Lycopodium second is yeast third is Lactobacillus and fourth is fungus दोस्तों Lactobacillus जो है एक बैक्टीरिया है और जो curd दे formation दे लाई responsible है so question दे इथे right answer है C Lactobacillus question number 20 who among the following introduce local self-government in India दोस्तों question दे विच्चया गया है कि hate लिखें विचो कौन हन जिना ने इंडिया दे विच local self-government the concept introduced किता सिग चार ओप्शन दितिया हन first is Lord Kenning second is Lord Ripan third is Raja Ram Mohan Rai and fourth is Lord Mountbatten दोस्तों Lord Ripan नू father of local self-government भी कहा जान्दा है और Lord Ripan नहीं इंडिया दे विच local self-government the concept introduced किता सिगा so question दे थे right answer है to Lord Ripan दोस्तों इदे नाली साड़ा अज दा journal study दा practice set number 10 दा end हुन्दा है जे कर थानू साड़ा प्रयास चंगा लगे तब प्लीज वीडियो नू जुरूर लाइक करना और चैनल नू सब्सक्राइब करना ना पुलना so दोस्तों मिलते हैं साड़ी नवी वीडियो दे नाल थेंक्यू फ्रेंड्स थेंक्यू फर वाचिंग आवर वीडियो